तो आज मैं आपके डिमांड पे 7 से 8 नमबर तक के कानाजी का चोली लेकर आए हैं जो कि 3 प्लाई से बनाए हुए हैं आईए देखते हैं कैसे बनता है आने के लिए हम 22 चेन सबसे पहले ले लेंगे ये हमारा उन है 3 प्लाई का और क्रोशिया है 3 एमेम का 22 चेन लेंगे इस तरह से हम 22 चेन ले लिए एक बार फिर से गिन लेंगे हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, तर्श, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सुल, शत्र, अठारा, उन्नीस, बीस, एकिस, बाईस 22 चेन यहाँ पे 23 चेन है तो 22 चेन लेने के बाद 2 हम और एक्स्ट्रा लेंगे तो 23 चेन हो चुका है दो एक्स्ट्रा में 24 चेन हो जाएगा हमारा यह रहा 24 चेन इसके बाद फंदे लेंगे फंदे लेकर यह तीसरा चेन जो है यहाँ पे हुक को डालेंगे और एक डबल क्रुसिया बनाएंगे चौथा चेन पे हुक को डालेंगे हम चौथा चेन पे हुक को डालेंगे और एक डबल क्रुसिया बना लेंगे अब देखिए अब ये जो तीन चेन हम लिए हुए थे ये तीन चेन एक डवल कुरूशिया का काम किया उसके बाद उसके बगल से एक डवल कुरूशिया निकल गया एक डबल कुरूशिया और बनाएंगे, तीन डबल कुरूशिया हो गया, अब एक चेन से दो डबल कुरूशिया बनाएंगे, जैसा कि हम चोली में बनाते आए हैं, एक चेन से दो डबल कुरूशिया, एक दो चेन और एक और डबल कुरूशिया, इसके बाद फिर हम एक एक च दो, तीन फिर से हम एक चेन से दो डबल कुरूसिया करेंगे एक डबल कुरूसिया, दो चेन, एक डबल कुरूसिया अब हम छे डबल कुरूसिया करेंगे अलग-अलग चेन से एक, दो, तीन, चार, पाँच, और ये रहा छे अब एक चेन से दो डबल कुरूसिया करेंगे एक डबल कुरूसिया, दो चेन और इसी से एक और डबल कुरूसिया इसके बाद हम तीन डबल कुरूसिया अलग-अलग चेन से करेंगे एक, दो, तीन अब एक चेन से दो डबल कुरूसिया करेंगे एक डबल क्रूसिया, दो चेन और इसी चेन से एक और डबल क्रूसिया इसके बाद हमारे पास तीन चेन बचा अब हम तीनों चेन पर एक डबल क्रूसिया बना लेंगे हमारा एक लाइन यहाँ पर कम्पलीट होता है अब हम फिर से देखिए, यहाँ पे देखिए, इस तरह से हम बनाए हुए हैं यहाँ पर 3 डवल क्रोशिया, 1 चेन से 2 डवल क्रोशिया, फिर अलग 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 चेन से 3 डवल क्रोशिया, अब हम 3 चेन लेंगे और अगला दूसरा लाइन हम कम्प्लिट करेंगे फंदे लेंगे, अब यहाँ से हमें नहीं उठाना है, हमें यहाँ पर हुक को डालकर, 1 डवल क्रोशिया तयार करना है क्योंकि जब हम यहाँ पर 3 चेन लेते हैं, तो यह 1 डवल क्रोशिया का काम करता है इसके बाद हम बुनते चले जाएंगे परतेक चेन में एक एक डबल कुरोशिया यह हो गया अब हम इस अस्थान पे आएं जैसा कि हम और भी चोली बताये हुए हैं उसमें हम बता चुके हैं कि जब हम इस अस्थान पर आएंगे तो यहां से हमें दो डबल कुरूसिया बनाना है, दो चेन लेते हुए, एक, दो, तीन, चार, चारों अस्थान से फंदे लेंगे, फंदे लेने के बाद एक डबल कुरूसिया, दो चेन, फिर से एक और डबल कुरूसिया, फिर से जितना भी हमारे पास ये डबल कुरूसिया है पर तेक पे से एक एक डबल कुरूसिया बनाते हुए हम इस अस्थान तक आएंगे ये हो गया फिर हम इस जगह पे आए हैं यहां हमें फिर से डबल कुरूसिया करना है एक जगह से दो डबल कुरूसिया दो चेन बनाते हुए ये एक डबल कुरोशिया ये दो चेन और फिर से एक और डबल कुरोशिया अब हम सारे डबल कुरोशिया के उपर एक डबल कुरोशिया के उपर डबल कुरोशिया बनाते चले जाएंगे यहाँ पर दो डबल कुरोशिया दो चेन लेते हुए बनाएंगे फिर से हमें यहाँ पे भी उसी तरह से करना है और इधर हमें बुन लेना है तो इस तरह से हम बुनते हुए यहाँ पे कुछ लाइन कम्प्लिट करेंगे इस तरह से देखिए हम इसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच लाइन में कम्प्लिट किये हुए है पांच लाइन में कम्प्लिट कर लेने के बाद में इस पे हम बाह निकालना सुरू करेंगे दोनों तरफ से बाह निकालेंगे सबसे पहले इसे हम पलट लेंगे पलट कर तीन चेन ले लेंगे फिर डबल कुरोसिया बुनना सुरू करेंगे कि अब यहाँ तक डबल कुरूशिया हम भूयच चुके हैं अब हमें ये दोनों बाह बनाना है तो यहां पर हुग को डालेंगे यह पर निकालेंगे इस तरह से जैसा की हम और वी वीडियो में बतला चुके हैं तो फंदा लें इंगे फंदा लेनी की बाद इस स्थान पर हुप को डालेंगे और एक डबल कुरूश यहां पर हम तयार कर लेंगे फिर से फंदा लेंगे फंदा लेने के बाद इतना दुर हमें नहीं बुनना है यहां पर एक हम डबल कुरूश यह तयार करेंगे अब हम यहां से लेकर यहां तक बुनते चले जाएंगे, इसके बाद हमें दूसरा बाह निकालना है, यह इस तरह से जितना भी बचा हुआ अडबल क्रोशियाओ से हम बुन लेंगे अब हम यहां पर पहुँच चुके हैं, अब हम दूसरा बाह भी उसी तरह बना लेंगे, फन दालेंगे, यहां हुख को डालेंगे, एक डवल क्रोशिया बनाएंगे, फिर इस स्थान पर हम हुख को डालेंगे, एक डवल क्रोशिया यहां पर तियार करेंगे और बाकी जो भी डबल कुरोसिया यहां भी बचा हुआ है इससे हम बून लेंगे इसके बाद हमें एक लाइन और बूनना है हम फिर से तीन चेन लेँगे 100 लेंगे डेक्या अब यहां पर काना जी का इस तरह से बाह निसकल गयां दोनों तरफ और अब यहां निकल आप कुछ लंबा रखना चाहती तो यहां पर आप two-dो भार डबल कुरोसिया बना सकती दो लाइन और अगर चाहती है कि हलका रहे तो हम यहाँ पर एक पार और डबल कुरुसिया बनाएंगे अगर आप चाहती है तो बिग्रख के अनुसार एक पार और यानि दो तीन बार यानि कि बाहं घटाने के बाद दो बार और हम डबल कुरुसिया यहाँ पर तयार कर लेंगे कहीं भी हमें बढ़ाना या घटाना नहीं है सिर्फ हमें बस बूनते चले जाना है अब यहां पे देखिए यहां पे जब हम आये हैं तो यहां इस तरह से में करना है यह फंदे को लिए अब हमें इस पार नहीं गिराना है फिर से फंदा ले लेना है और इस पे भी हुक डालकर इस तरह से बनाते हुए तीनों को एक साथ गिरा देना है यहाँ पर दोनों बाहां के नीचे दोनों अस्थान पर यहाँ पर इसी तरह हम बनाएंगे यह जो बाहां है यह बाहां के नीचे इस अस्थान पर इसी तरह हम बनाएंगे अब बाकी बाकी डवल कुरूसिया हम कर लेंगे एक डवल कुरूसिया पर एक डवल कुरूसिया फिर जब हम बाहा के अस्थान पर पहुंचेंगे तो फिर उसी तरह से हमें करना है अब हम फिर से बाह के पास पहुंच रहे हैं यह एक और यह दो अब दो डवल कुरूसिया में हमें उसी तरह बुनना है जैसा कि हम अभी बुन लिये थें देखें यहाँ पर हुक को डालेंगे और इसे गिराएंगे लेकिन फंदा दोनों को हम एक साथ रखे रहेंगे फिर से फंदा लेंगे फिर से इस स्थान पर हुक को डालेंगे और यह दोनों को गिराएंगे इसके बाद तीनों को एक साथ गिरा देंगे अब बाकी बाद यहाँ पर जो डवल कुरुसिया है वो हम पूरा उतना ही बुन लेंगे इसके बाद हम आउटलाइन बनाएंगे किसी भी दुसरे कलर से आप आउटलाइन बना सकती है यह हो गया यहाँ पर हम उनको कट कर लेंगे तो यह इस तरह से बनकर यह चोली तियार हुआ है अब हम सिर्फ यहाँ पर आउटलाइन करेंगे यहाँ से लेकर यहाँ से यहाँ तक और बाह में तुनों बाह में जब यह थ्री प्लाइ काउन है तो यह टू प्लाइ काउन हम दो पिस में ले लेंगे और इसके बाद इससे हम बनाएंगे यहाँ से लगाएंगे हम इस तरह से आप यहाँ पर कोई भी डिजाइन बना सकती है हम यहाँ पर बिल्कुल सिंपल ढंग से बतला रहे हैं यह हो गया फिर से हम यहाँ पर हुप को डालेंगे और इस तरह से बनाते हुए से कम्प्लिट कर लेंगे यह हम इसी तरीके से बनाते हुए पूरी गुलाई में यहाँ से बनाकर यहाँ लाएंगे फिर बाह पर भी बना लेंगे इस तरह से देखिए यह बाह पर हम बना रहे हैं बड़ता है यहां से उठाए थे, यहां लाकर लाश्ट कर रहे हैं अब यहां पर इस से डाल कर इस तरीके से बंद कर देंगे उनको यहां कट कर लेंगे हम, तो इस तरह से यह बंद कर तयार हो जाएगा यह इस तरह से, इसे हम अडिश्ट कर लेंगे, अंदर की और जब हम इस पर चोली बनाएंगे, तो यहां पर यह दोनों को जोड़ देंगे जोड़ने के बाद चोली बनाएंगे, तो इस तरह से यह कान्हाजी का चोली तयार होता है मैं उम्मीद करते हैं कि अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो लाइक करें सेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू